ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, उनको हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे सीधे सब्जेक्टिव यानी कि बड़े क्वेश्चन हम पहले देखते हैं। तो पहला प्रश्न आप लोग कॉपी में लिख लें, प्रत्यावर्ती धारा एवं दिष्ट धारा में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में अंतर, देखिए प्रत्यावर्ती धारा का मतलब क्या होता है? प्रत्यावर्ती धारा को हम कहते हैं इन इंग्लिश ऑल्टरनेटिंग करंट यानी कि एसी, और दिष्ट धारा का मतलब होता है डीसी। तो हमको एसी और डीसी में संबंध देखना है कि एसी और डीसी में अंतर क्या-क्या होता है। तो यदि मैं कन्वेंशनल यानी कि हम परंपरागत जो धारा जो बैटरी से लेते हैं, जो सेल से लेते हैं, वो धारा जो होती है वो कैसी होती है? दिष्ट धारा होती है। मतलब दिष्ट धारा का जो स्रोत होता है डायरेक्ट करंट, इसको बोलते हैं डायरेक्ट, डायरेक्ट मतलब सीधी करंट, दिष्ट धारा जो अपनी दिशा परिवर्तन ना करे। और एसी का मतलब होती है प्रत्यावर्ती धारा। तो चाहे आप धारा में अंतर लिखें या प्रत्यावर्ती वोल्टेज में अंतर लिखें, तो चाहे आप प्रत्यावर्ती धारा कर दें यहाँ या प्रत्यावर्ती वोल्टेज कर दें, फर्क नहीं आने वाला है, दोनों लगभग एक ही बात हो जाती है। इसी तरीके से यहाँ आप डीसी करंट कह लें या डीसी वोल्टेज कह लें, तो दिष्ट धारा कह लें या दिष्ट वोल्टेज कह लें, वोल्टेज कह लें, बात बराबर है। ओके, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो हम बात करते हैं दिष्ट धारा की। और तो दिष्ट धारा यहाँ पे क्या होती है कि आ, <clears throat> मैं क्या बता रहा था, दिष्ट धारा बैटरी से, यस एग्जैक्टली। तो इसमें जो स्रोत हुआ करता है करंट का, वो क्या होता है, बैटरी हुआ करती है। और इसमें जो स्रोत होता है एसी में धारा का, वो स्रोत क्या होता है, या तो उसको जनरेटर बोलते हैं। तो इसमें जो स्रोत होता है वो जनरेटर होता है, उसी को बोलते हैं हम डायनेमो। तो इसमें जो स्रोत होता है वो डायनेमो होता है। दिष्ट धारा का अगर आप देखें ग्राफ, तो दिष्ट धारा ग्राफ कैसी होती है, ये है समय और ये है दिष्ट धारा। तो दिष्ट धारा समय के साथ जो होती है अपनी दिशा को परिवर्तित नहीं करती है, और इसका मान जो होता है एक नियत मान होता है। जैसे यहाँ पर मान लीजिए दो एम्पियर की करंट है तो पूरे अपने दो एम्पियर की करंट ही बनी रहेगी। मगर जो प्रत्यावर्ती धारा होती है वो समय के साथ जो होती है एक चक्र धनात्मक और दूसरा चक्र ऋणात्मक हुआ करता है। मतलब पहला चक्र पॉजिटिव और दूसरा चक्र जो होता है वो नेगेटिव हुआ करता है। तो दिष्ट धारा जो है वो डायरेक्शन जो है वो लगातार बदला करती है। सॉरी, जो आपकी एसी करंट है, एसी करंट जो होती है वो डायरेक्शन लगातार बदला करती है, मगर जो डीसी करंट होती है वो डायरेक्शन लगातार बदला नहीं करती है। यहाँ पे देखिए डीसी करंट है, तो यहाँ पे I is equal to two ampere की जो है वो डीसी करंट फ्लो हो रही है बिना किसी प्रॉब्लम के। तो ये है अपनी दिष्ट धारा। और अगर हम बात करते हैं एसी करंट की तो ये देखिए यहाँ पे ये एसी करंट है जो एक बार धनात्मक मतलब पहले बढ़ती है, उसके बाद ऋणात्मक साइड में बढ़ती है, ओके, और बीच में ज़ीरो भी हुआ करती है। तो ये है हमारी एसी करंट। यहाँ पर ये क्योंकि धारा जो है ये कभी भी चक्कर नहीं काट रही है, इसलिए दिष्ट धारा की जो आवृत्ति मानी जाती है वो कितनी है? अनंत है। दिष्ट धारा की आवृत्ति अनंत हुआ करती है क्योंकि ये कभी लौट करके वापस नहीं आती है। ओके, <clears throat> एक मिनट, आवृत्ति मैंने अनंत लिख दी है, सॉरी बच्चों, आवृत्ति यहाँ पे जीरो होती है। आवृत्ति कितनी होती है? क्योंकि ये जो हो रही है, ये धारा जो है दोलन नहीं कर रही है, इसलिए इसकी आवृत्ति जीरो है। परंतु बाकी जो धाराएँ हैं उनकी आवृत्ति आपको देखने को मिलेगी, बाकी जो एसी करंट है उसकी आवृत्ति कुछ ना कुछ मिलेगी। जैसे हमारे भारत में जो एसी करंट आती है उसकी आवृत्ति होती है 50 हर्ट्ज, 50 हर्ट्ज। 50 हर्ट्ज का मतलब एक सेकंड में 50 वाइब्रेशन, इसको लिख लो, 50 हर्ट्ज का मतलब 50 साइकिल प्रति सेकंड या 50 50 चक्र प्रति सेकंड। तो जो भारत में जो करंट आती है एसी की, उसकी जो फ्रिक्वेंसी हुआ करती है वो होती है कितनी? वो होती है 50 चक्र प्रति सेकंड फ्रिक्वेंसी हुआ करती है। ओके, तो इंडिया में जो इसकी फ्रिक्वेंसी होती है वो होती है 50 चक्र प्रति सेकंड। सो आइए देखते हैं अब इसके बाद हम टॉपिक करते हैं cover. So let's move on the slide. या exactly. So first question is प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में अंतर लिखिए। तो इंट्रोडक्टरी इंट्रोडक्टरी आइडिया मैंने आपको दे दिया कि प्रत्यावर्ती धारा जो होती है वो पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव हुआ करती है, मगर दिष्ट धारा एक ही डायरेक्शन में फ्लो होगी, वो अपनी दिशा चेंज नहीं करती है। ओके, तो अब यहाँ पे पढ़ना शुरू करते हैं। देखिए, यस, कौन पढ़ेगा? मैं पहली अपॉर्चुनिटी दे रहा हूँ पढ़ने के लिए। <clears throat> संजीव, अपना माइक ओपन कीजिए। Sanjeev, are you there? Yes, पढ़ना शुरू कीजिए। अंतर नंबर वन, First point.
जी सर जी। Sir दिशा तथा परिमाण परिवर्तित होते रहते हैं और दिष्ट धारा में मान परिवर्तित हो सकता है किंतु दिशा निश्चित होती है।
हम्म एग्जैक्टली। अब देखिए यहाँ पे दिशा और परिमाण एक एक पॉइंट के बाद डिस्कस करेंगे।
और सर प्र,
दिशा और परिमाण, दिशा की बात मतलब पहले प्लस है और फिर माइनस है, तो ये दिशा परिवर्तित हो गई है। अब परिमाण की बात की जाए, परिमाण का मतलब होता है मैग्नीट्यूड, जिसे आप समझ सकते हैं कि वैल्यू, मैथमेटिकल वैल्यू या कह लीजिए दम। तो देखिए जब यहाँ से धारा शुरू हुई थी तो इसकी वैल्यू कितनी थी? वन, जीरो एम्पियर। फिर जीरो के बाद थोड़ी सी बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई और यहाँ पर आकर के इसकी वैल्यू मैक्सिमम हो गई। मान लीजिए आपके पास पाँच एम्पियर तक मैक्सिमम करंट जा रही है, तो कभी जीरो भी था, कभी वन भी हुआ, कभी टू भी हुआ, कभी थ्री भी हुआ, कभी फोर भी हुआ, और फिर कितना हुआ? फाइव हुआ। और फाइव के बाद फिर से ये ज़ीरो होगी और इसके बाद ये नेगेटिव साइकिल में चलेगी। नेगेटिव साइकिल का मतलब धारा की दिशा बदल जाएगी। मतलब ऐसा समझिए कि ये टर्मिनल ए था और ये टर्मिनल बी था और बाहर लगा हुआ था कोई परिपथ, कोई बल्ब लगा हुआ था, हीटर टीवी, फ्रिज, कूलर कुछ भी लगा हुआ था, तो पहले चक्र में धारा की दिशा क्या थी? ये थी। ओके, पहले चक्र में धारा की दिशा थी ये, मतलब प्लस से निकल करके बाहर माइनस की तरफ जा रही थी। अब जब दूसरा चक्र आएगा तो ये बन जाएगा प्लस और ये बन जाएगा टर्मिनल माइनस, मतलब धारा की दिशा पलट जाएगी। तो समझ गए, निगेटिव का मतलब धारा की दिशा पलट जाती है, इस वजह से उसे हम निगेटिव टर्मिनल दिखाते हैं। ओके, यस,
जी सर।
तो पहला पॉइंट हमने कवर कर लिया। अब सेकंड पॉइंट के बारे में बात करते हैं। मान परिवर्तित होते हैं किंतु दिशा निश्चित रहती है। हाँ, दिष्ट धारा की दिशा बदलती नहीं है। ओके, वैल्यू आप अलग अलग ले सकते हैं। सेकंड पॉइंट पढ़ो बेटा।
प्रत्यावर्ती धारा में ट्रांसफार्मर प्रयुक्त किया जा सकता है और दिष्ट धारा में ट्रांसफार्मर प्रयुक्त नहीं किया जा सकता।
हम्म, बिल्कुल सही बात है। प्रत्यावर्ती धारा में ट्रांसफार्मर प्रयुक्त किया जा सकता है। क्यों किया जा सकता है? क्योंकि ट्रांसफार्मर जो होता है, ट्रांसफार्मर का सिद्धांत होता है अन्योन प्रेरण पे। ट्रांसफार्मर जो काम करता है वो अन्योन प्रेरण पे काम किया करता है। समझ गए ना? ट्रांसफार्मर अन्योन प्रेरण पे काम किया करता है, जो बदलते हुए फ्लक्स को एक कॉइल से दूसरे कॉइल में बांधता है, जो बदलते हुए फ्लक्स को एक कॉइल से दूसरे कॉइल में बांधता है। तो आप जानते हैं फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला हुआ करता है phi proportional to I, phi proportional to I. मैं फॉर्मूला लिख रहा हूं, देखिए फॉर्मूला जो ट्रांसफार्मर के लिए इस्तेमाल हुआ करता है वो होता है फाई प्रोपोर्शनल टू आई। तो अगर करंट बदलेगी तो फ्लक्स बदलेगा, करंट बदलेगी तो फ्लक्स बदलेगा, मगर डीसी करंट में डीसी में करंट की वैल्यू बदलती नहीं है। तो करंट फिक्स रहेगी तो फ्लक्स भी कितना रहेगा? फिक्स रहेगा। तो डीसी करंट में करंट बिल्कुल फिक्स होती है, करंट नियत होती है, इस वजह से डीसी करंट बदलती नहीं है। ओके, तो फ्लक्स भी नहीं होगा। मतलब यदि मैं फ्लक्स का ग्राफ बनाऊं तो समय के साथ जो फ्लक्स होगा वो भी नियत रहेगा। ये देखो, ये करंट का ग्राफ है, ये फ्लक्स का ग्राफ है, और हम जानते हैं कि विद्युत वाहक बल कितना होता है, equal to D phi by D T. बेटा माइक ऑफ कर लो जब तक मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, फिर आप ऑन करके पढ़ दीजिएगा। E is equal to D phi by D T, so D by D T और फ्लक्स की वैल्यू क्या है, नियत है। तो नियत का डिफरेंशिएशन कितना होता है, जीरो। इसका मतलब डीसी में जो वोल्टेज बनेगा, जो ईएमएफ बनेगा वो कितना होगा, जीरो। इसलिए आपका जो ट्रांसफार्मर है वो डीसी में काम नहीं करता है, मगर जो ट्रांसफार्मर हुआ करता है वो एसी में काम किया करता है। तो ट्रांसफार्मर जो होता है वो डीसी में काम नहीं करेगा, ट्रांसफार्मर एसी में काम करेगा। यस, तो प्रत्यावर्ती धारा में ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर दिष्ट धारा में हम ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। चलिए अगला पॉइंट पढ़ने के लिए तैयार रहें। यस, अगला पॉइंट पढ़िए बेटा।
कंटिन्यू।
जी। विद्युत लेपन में प्रयुक्त नहीं किया जा सकता और दिष्ट धारा में विद्युत लेपन में इसका उपयोग किया जा सकता है।
हम्म। यस, विद्युत लेपन में क्यों नहीं प्रयुक्त किया जा सकता? देखो विद्युत लेपन जो है वो एक प्रकार की धारा से संभव है, दो प्रकार की धारा से संभव नहीं है। विद्युत लेपन होता क्या है? विद्युत लेपन आपने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा, इलेक्ट्रोप्लेटिंग बोलते हैं इसको। एक पात्र होता है और एक पात्र के अंदर मान लो आपके पास कोई गिलास है स्टील का, और स्टील के गिलास में आपको कॉपर की परत चढ़ानी है, तो इसको आप रख देते हैं किसमें, प्लस पे, और दूसरा जो कॉपर होता है जिसकी परत चढ़ानी है उसको माइनस पे रख देते हैं। तो एसी के साथ क्या दिक्कत है भैया? एसी जो है डबल डायरेक्शन की करंट होती है, ऑल्टरनेटिंग होती है। तो पता चला कि प्लस में तो इसके ऊपर कॉपर चढ़ जाएगा, अब जैसे माइनस आएगा तो ये बन जाएगा माइनस और ये बन जाएगा प्लस, तो कॉपर वापस इसमें चला जाएगा, तो दिक्कत बन जाएगी। मतलब एक कॉपर कभी चढ़ ही नहीं पाएगा। इसलिए इलेक्ट्रोप्लेटिंग में आप एसी का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, आपको डीसी का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अगला पॉइंट पढ़ो बेटा।
जी। मापन यंत्र इसके ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होते हैं।
नहीं, अभी अभी चौथा पॉइंट है, इसका उपयोग विद्युत चुंबक बनाने में नहीं करते।
इसका उपयोग विद्युत चुंबक बनाने में सामान्यतः नहीं करते और विद्युत चुंबक बनाने में इसका उपयोग करते हैं।
एग्जैक्टली, वही कंसेप्ट है, इसमें पॉजिटिव नेगेटिव होता है मगर इसमें एक ही डायरेक्शन में होता है। नेक्स्ट।
मापन यंत्र इसके ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होते हैं और दिष्ट धारा में मापन यंत्र इसके चुंबकीय प्रभाव पर आधारित नहीं होते होते हैं।
हम्म यस, तो देखिए प्रत्यावर्ती धारा में जो इसके मापन यंत्र होते हैं वो ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होते हैं। क्यों आधारित होते हैं? क्योंकि देखिए बेटा, अगर आप पूर्ण साइकिल की बात करेंगे, अगर पूरे साइकिल की बात करेंगे, एक पूर्ण साइकिल, अगर आप एक कंप्लीट साइकिल की बात करेंगे तो इसमें धारा का जो औसत मान होता है, लिख लो, ये प्रश्न आ सकता है, एक चक्र में धारा का और एक चक्र में औसत मान कितना होता है? जीरो होता है। वोल्टेज का और धारा का औसत मान जीरो होता है। क्यों होता है? क्योंकि जितना होता है प्लस उतना होता है माइनस, दोनों को ऐड कर देते हैं तो आंसर जीरो आ जाता है। इसलिए जो हम ऊष्मीय मान का मतलब जो ऊष्मा होती है H इक्वल टू होती है आई स्क्वायर आर टी, ये ऊष्मा होती है। तो हीट प्रोपोर्शनल टू क्या हो गया? करंट का स्क्वायर। तो अब करंट में आप प्लस दोगे तो भी प्लस आएगा क्योंकि स्क्वायर लगा हुआ है, माइनस दोगे तो भी प्लस आएगा क्योंकि स्क्वायर लगा हुआ है। इसलिए जितने एसी के मापक यंत्र बनाए जाते हैं वो ऊष्मीय प्रभाव को ध्यान में रख करके बनाए जाते हैं। मतलब प्रत्यावर्ती धारा के लिए H प्रोपोर्शनल टू H समानुपाते आई स्क्वायर हुआ करता है। प्रत्यावर्ती धारा के लिए H समानुपाते जो है आई स्क्वायर हुआ करता है प्रत्यावर्ती धारा के लिए, ठीक है ना। तो मापन यंत्र जो होते हैं उसके ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होते हैं, मगर जो आपके डीसी होते हैं इसके जो मापन यंत्र होते हैं वो चुंबकीय प्रभाव पर आधारित होते हैं। हाँ, अगला, प्रत्यावर्ती धारा खतरनाक है और प्रत्यावर्ती डीसी धारा अपेक्षाकृत कम खतरनाक है। चलिए अब अगला सवाल पढ़ते हैं, जो लगभग लगभग मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है कि विद्युत अपघटन प्रत्यावर्ती धारा से क्यों नहीं होता है। अभी मैंने विद्युत लेपन बताया था, लगभग कारण वही है। चलो पढ़ो भाई पंजवानी जी, पढ़िए, प्रत्यावर्ती धारा में विद्युत अपघटन क्यों नहीं होता?
सर चूँकि प्रथम अर्धचक्र में प्रत्यावर्ती धारा एक दिशा में तथा दूसरे अर्धचक्र में विपरीत दिशा में प्रवाहित होती है, अतः प्रत्येक चक्र में प्रत्यावर्ती धारा का औसत मान शून्य होता है। इसी कारण प्रत्यावर्ती धारा से विद्युत अपघटन नहीं होता।
बिल्कुल सही बात है, क्योंकि दो चक्र होते हैं, एक में धनात्मक एक में ऋणात्मक। अगर आप कुल धारा की बात करेंगे, कुल औसत धारा की बात करेंगे तो इसका मान शून्य हो जाएगा। इसलिए प्रत्यावर्ती धारा में विद्युत अपघटन नहीं होता है। किसी भी प्रकार की रासायनिक अपघटन क्रिया के लिए प्रत्यावर्ती धारा सपोर्ट नहीं करती है, क्योंकि एक चक्र में क्रिया आगे की तरफ जाएगी, वापस दूसरे चक्र में पीछे की तरफ आ जाएगी, तो जो आप दिए थे बन के वही फिर से मिल जाएगा आपको। इसलिए विद्युत अपघटन संभव नहीं है। चलिए बच्चों, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम किसी भी बच्चे को? कितने बच्चे जुड़ चुके हैं अभी हमारे साथ? सत्रह स्टूडेंट हैं, तो I hope सत्रह स्टूडेंट्स में किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहाँ पर। यदि है तो माइक ऑन करके पूछ लीजिए। चलिए अब आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की। ये मैं आपको क्या सॉल्व करा रहा हूँ, ये आपका बोर्ड का जो पेपर आया है वो है, आपको क्वेश्चन पेपर जो मिले हैं। चलिए question number four, sorry question number three करना था अभी। क्वेश्चन नंबर थ्री, प्रत्यावर्ती अमीटर के पैमाने पर अंकित खाने परस्पर दूरी पर क्यों नहीं होते हैं? देखिए भैया, प्रत्यावर्ती अमीटर के पैमाने पर अंकित खाने परस्पर दूरी पर क्यों नहीं होते? अभी अभी मैंने आपको बताया है, परस्पर दूरी पर कब होते? जब y प्रोपोर्शनल टू x होता, ओके, तो y का बदलाव x के बदलाव की एक पावर से होता है। मगर यदि मैं कहूँ y proportional to x square, तो अगर आप x को दो गुना करोगे तो दो एक्स स्क्वायर का कितना निकलेगा आंसर? फोर एक्स स्क्वायर, मतलब y जो है उस समय चार गुना होकर के निकलेगा। अगर आप x को करोगे तीन तो y नौ गुना होकर के निकलेगा। ये मैं बात क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि अभी आपने पढ़ा है कि प्रत्यावर्ती धारा में जितने भी मीटर, जितने भी उपकरण काम करते हैं, उनका आधार होता है ऊष्मीय प्रभाव, और ऊष्मीय प्रभाव में ऊष्मा की जो गणना होती है वो फॉर्मूले से होती है आई स्क्वायर आर टी, मतलब हीट प्रोपोर्शनल टू आई का स्क्वायर। तो साफ दिख रहा है कि यहाँ पर पावर टू है, पावर वन नहीं है। पावर टू होने की वजह से जो कांटों के बीच का जो गैप होगा वो समान नहीं होगा, कांटों के बीच का जो गैप होगा उपकरण में वो दूर दूर पर होगा। चलो पढ़ो बेटा आंसर, प्रत्यावर्ती अमीटर के पैमाने पर अंकित खाने परस्पर दूरी पर क्यों नहीं होते? पढ़िए।
प्रत्यावर्ती अमीटर का कार्य सिद्धांत विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित है तथा उत्पन्न ऊष्मा H proportional to I square अतः पैमाने पर अंकित खाते पर दूरी पर नहीं होते।
हाँ, अतः पैमाने पर अंकित खाने पर दूरी पर नहीं होते हैं, समान दूरी पर नहीं होते, उसको पूरा लिखना था, बराबर दूरी पर नहीं होते हैं, ये लिखा जाना था। चलिए अब बताइए, अगला सवाल है कि नागरिक विद्युत वितरण में प्रत्यावर्ती धारा दी जाती है, दिष्ट धारा नहीं, क्यों? बहुत ही सिंपल है। हम लोग जो यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिसिटी, क्या हम लोग डीसी इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं? देखिए बच्चों, तीन चीज़ें हैं हमारे घर में जो चीज़ें आती हैं, जो बिजलियाँ आती हैं, आपने एक ने जवाब दिया नहीं कर सकते हैं, तो ये बताइए नहीं करने का कारण क्या है बेटा?
नहीं सर।
हम डीसी का इस्तेमाल क्यों नहीं कर सकते हैं, कारण क्या है?
सर सर क्योंकि डीसी का प्रतिरोध अनंत होता है सर।
डीसी का प्रतिरोध अनंत होता है। अच्छा, कहाँ कहाँ लिखा भैया डीसी का प्रतिरोध अनंत होता है? प्रतिरोध नंबर वन करंट का नहीं होता है, प्रतिरोध किसका होता है?
नहीं होता है। जी सर।
प्रतिरोध होता है पदार्थ का। किसका होता है बेटा प्रतिरोध?
पदार्थ का पदार्थ का।
पदार्थ का। प्रतिरोध किसी करंट का नहीं होता है, तो प्रतिरोध जो होता है पदार्थ का होता है। और बताओ, डीसी को क्यों नहीं यूज कर सकते हो हम लोग घर में?
डीसी को
चलो देखो बेटा, ये बताओ कि डीसी का इस्तेमाल क्या हम ट्रांसफार्मर में कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? क्लास के स्टार्ट में बताया है, बताओ क्या डीसी को से हम ट्रांसफार्मर चला सकते हैं कि नहीं चला सकते हैं?
नो सर.
हाँ बिल्कुल सही, शुरुआत में ही मैंने बताया कि डीसी का इस्तेमाल आप ट्रांसफार्मर में नहीं चला सकते हैं, ट्रांसफार्मर में आप डीसी का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। और ट्रांसफार्मर इलेक्ट्रिक सप्लाई के लिए बहुत ज़रूरी है। जिस तरीके से हमारे शरीर में खून को भगाने के लिए, दौड़ाने के लिए हृदय का काम करता है, ऐसे ही ट्रांसफार्मर ही इलेक्ट्रिक सप्लाई को हाई पावर से लो पावर और लो पावर से हाई पावर में भेजता है। जहाँ पर बिजली बनती है, जहाँ पर बिजली बना करती है, मान लीजिए वो है 440 वोल्ट की बिजली बन रही है, ओके, 440 वोल्टेज की बिजली जहाँ पे बन रही है, मगर इसको कई हजारों किलोमीटर ट्रांसफ़र करने के लिए इसको इतने कम वोल्टेज ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता है। तो हम लगाते हैं स्टेप ट्रांसफार्मर, जिसे बोलते हैं ऊंचाई ट्रांसफार्मर। ऊंचाई ट्रांसफार्मर से क्या होगा, ये जो छोटे लेवल की जो बिजली है ये बहुत बड़े लेवल की बिजली में कन्वर्ट हो जाएगी, बहुत बड़ी पावर बन जाएगी। इससे क्या फ़ायदा होगा? ये होगा जैसे आप मान लो अपने दोस्त को बुलाते हो, तो आपका दोस्त अगर 10 मीटर की दूरी पर है तो आपकी आवाज़ सुनाई दे रहा है, बट आप सोचें कि आपके घर में आप बैठे हैं और रेलवे स्टेशन में आपका दोस्त खड़ा है, आप बुला पाएँ तो आप नहीं बुला पाएँगे, क्योंकि आपको उसके लिए बहुत ज़ोर की नॉइज़ करनी पड़ेगी। तो क्या करता है ये ट्रांसफार्मर लेवल को बढ़ा देता है इस तरीके से। फिर यहाँ पे जो 440 वोल्ट है वो ट्रांसफ़र कितने में होती है, 220 केवी, मतलब 220 केवी मतलब या 22 केवी मतलब 22000 वोल्ट में ट्रांसफ़र करता है। मतलब 440 में जनरेट हुआ था और ट्रांसफ़र कितने में हुआ? 22000 वोल्ट में। तो इसको बोलते हैं हम उच्चाई ट्रांसफार्मर। इसको हम बोला करते हैं उच्चाई ट्रांसफार्मर, क्योंकि बहुत ज़्यादा हाई पावर वोल्टेज में जो है इसको हम सेंड किया करते हैं। तो अगर आप ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल ही नहीं कर पाओगे डीसी में तो सारा का सारा कार्यक्रम धरा रह जाएगा। पढ़िए पंजवानी जी, आंसर पढ़िए, एक मिनट किसी बच्चे ने रिक्वेस्ट करी है ऐड
सर इसका कारण यह है कि हट गई सर स्क्रीन।
हम्म हम्म पढ़ो पढ़ो।
इसका कारण यह है कि प्रत्यावर्ती धारा में ट्रांसफार्मर का उपयोग करके इनकी प्रबलता को घटा घटाकर बिना ऊर्जा क्षय के एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुँचाया जा सकता है।
हाँ तो इसका कारण यह है कि प्रत्यावर्ती धारा के ट्रांसफार्मर का उपयोग करके इनकी प्रबलता को घटा करके, अब भैया प्रबलता घटा रहे हो, सर ने तो तुमको पढ़ाया प्रबलता बढ़ाना, तो सर ने जो पढ़ाया है प्रबलता बढ़ाना वो स्टेप अप के लिए पढ़ाया है, जब बिजली बनेगी और जहाँ से चलेगी। स्टेप डाउन कब इस्तेमाल होगा? स्टेप डाउन लगा होता है आपके मोहल्ले में, जिसको बोलते हैं डीपी, डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट, जो फूट जाती है, जो कभी-कभी ख़राब हो जाती है, जल जाती है। तो क्या होता है, अब यहाँ से चल करके 22,000 वोल्ट पे इतना भयंकर वाला वोल्टेज आया है, समझ गए ना। अब 22,000 वोल्ट का वोल्टेज आपके घरों में तो नहीं दिया जा सकता है, नहीं तो दिवाली मन जाएगी, है ना। तो 22,000 वोल्ट को जो है कम करने के लिए क्या करते हैं, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगाते हैं, जो जा करके वापस 22,000 को वापस बदलता है किसमें, 440 में। और इसके बाद आपके घरों में ये वाली लाइन चली गई स्टेशन रोड, ये वाली लाइन चली गई माधवनगर, ये वाली लाइन चली गई आपकी सिटी, ये वाली लाइन चली गई सब्जी मंडी। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है। तो इस तरीके आप जो होते हैं स्टेप डाउन लगाते हैं कब, जब आपको डिस्ट्रीब्यूशन करना पड़ता है। मगर ट्रांसमिशन के लिए क्या लगाते हैं, स्टेप अप। जो ट्रांसमिट होते हैं, जब आप देखे होंगे खेत में जो बड़े-बड़े टावर लगा रहते हैं ना, और उन टावर के बीच में दो-दो तार झूले रहते हैं, तो वो क्या कहलाती हैं, वो कहलाती हैं ट्रांसमिशन केबल। उनको बोलते हैं ट्रांसमिशन केबल। उनके आसपास घर नहीं बनाया जा सकता है, उनका नाम रहता high tension. Okay, high tension cable ऊपर से गई हुई है। या कभी रेलवे प्लेटफॉर्म पे देखे होगे, ऊपर ब्रिज के ऊपर चढ़े होगे तो ऐसा कुछ बना रहता है, ठीक ना, ऐसा कुछ बना रहता है कि कृपया दूर रहें, ठीक है ना, ऐसी मसान हड्डी बनी रहती है ना कि दूर रहें, लिखा रहता है चार हज़ार चार सौ चौवालीस हज़ार वोल्ट, यानी फोर्टी फोर के वी, है ना। ब्रिज में लटके झूले ना, क्योंकि बहुत ज़्यादा वोल्टेज रहता है, बहुत ज़्यादा वोल्टेज हुआ करता है, ओके, इसलिए। Anyway come to the point.
अब ये वाला पॉइंट हो गया। अब इसके बाद है भाई गुणता गुणता गुणांक क्यू क्या है? तो मैं आपको क्यू बताऊँगा जब मैं आपको पढ़ा दूँगा। गुणता गुणांक क्यू क्या है? क्यू का मतलब होता है क्वालिटी फैक्टर। क्यू का मतलब होता है क्वालिटी फैक्टर, इसको बोलते हैं गुणता गुणांक। ये कब लगता है? ये लगता है अनुनादी परिपथ में। तो मैं आपको अनुनादी परिपथ बता दूँगा, तब मुझे याद दिलाना, तब मैं आपको बताऊँगा कि ये क्या होता है गुणता गुणांक, ठीक ना। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। गुणता गुणांक का भी हमें काम नहीं है, हम पढ़ते हैं अभी दूसरी चीज़ें। चलिए पहला टॉपिक हमारे पास आने वाला है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पहला टॉपिक हमारे पास आ गया है। एसी परिपथ में संधारित्र के प्रतिघात से क्या तात्पर्य है, इसका व्यंजक प्राप्त कीजिए, इसका व्यंजक प्राप्त कीजिए। चलिए तो अब देखिए हमारे पास तीन प्रकार के व्यंजक आने वाले हैं बच्चों, हमारे पास तीन प्रकार के व्यंजक आने वाले हैं। हम सप्लाई का अध्ययन करने वाले हैं, एसी सप्लाई का। तो एसी सप्लाई में जो वोल्टेज लगता है बच्चों, उसका फॉर्मूला लिख लो। एसी सप्लाई में जो भी आप वोल्टेज लगाएँगे उसका फॉर्मूला होता है V small v equal to V naught sine omega T. ये क्या कहलाता है बच्चों? वोल्टेज। सभी लोग नोट कर लें, ये होता है voltage V equals to V naught sine omega T. ये वोल्टेज आपको लगाना है, हर जगह लगाना है। Okay, V equal to V naught sine omega T. आपको ये जो वोल्टेज है ये हर जगह अप्लाई करना है, ये वाला voltage V equal to V naught sine omega T. इसको हम क्या बोलते हैं बच्चों? ये कहलाता है ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज, यानी प्रत्यावर्ती विभव। ये कहलाता है प्रत्यावर्ती विभव। यस, ये प्रत्यावर्ती विभव कहलाता है। अब हम क्या करने वाले हैं? अब हम पढ़ने वाले हैं प्रत्यावर्ती लगाए गए विभव के जवाब में जो धारा बनेगी, प्रत्यावर्ती धारा, वो कितनी बनेगी। ओके, प्रत्यावर्ती विभव के लगाए जाने पे धारा कितनी बनेगी ये आपको बताना है, ठीक ना। तो हम कई प्रकार के सर्किट पढ़ेंगे। सबसे पहला हम पढ़ रहे हैं शुद्ध शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ। पहला परिपथ है शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ, इसमें पढ़ेंगे। दूसरा परिपथ रहेगा शुद्ध संधारित्र परिपथ, और तीसरा परिपथ रहेगा शुद्ध प्रेरकीय परिपथ। तीसरा रहेगा शुद्ध प्रेरकीय परिपथ। तीन प्रकार के परिपथ में हम पढ़ेंगे कि किस प्रकार से हमको मिलती है करंट। अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो मैं आपको बता देता हूं। मान लीजिए आप मार्केट से कोई बल्ब लेकर के आते हैं और उस बल्ब को जलाने के लिए आप क्या यूज़ करते हैं? बैटरी। तो आपने बैटरी लगाई, आपने बैटरी लगाते हैं, बैटरी का मतलब आप क्या लगाते हैं? वोल्टेज। लगाए गए वोल्टेज के जवाब में क्या बनती है? करंट बनती है। तो सिचुएशन यहीं पर, यहाँ पर यही हो रहा है। आप बैटरी लगा रहे हैं और आप पूछ रहे हैं कि भैया करंट कैसी बनेगी, करंट की हमें वैल्यू बता दो। तो हम करंट की वैल्यू यहाँ पर निकालने जा रहे हैं।
आइए देखते हैं करंट का मान क्या होगा। सबसे पहली हेडिंग डाली अपनी कॉपी में, शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ। तो शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ में हम निकालेंगे। यस बेटा, माइक ऑफ कर लो, अब हम सवाल करने जा रहे हैं, ठीक है। हम्म अभिषेक कुमार साहू जी, भैया माइक ओपन करो। अभिषेक कुमार साहू, हाँ समझ में आया अभी तक जो बताया कि नहीं बताया?
जी।
अभिषेक कुमार समझ में आया?
जी सर और
ओके। आलोक पाठक आप बताइए, समझ में आ रहा है?
जी सर।
हाँ बेटा माइक ऑफ कर दो आप। आलोक पाठक माइक ओपन करिए। यस ओके, क्लियर हो रहा है एकदम?
जी सर। Yes sir.
चलिए तो अब देखिए, अब हम लगा रहे हैं शुद्ध प्रेरकीय, अपना जो पढ़ने वाले हैं, पहला है शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ। तो चलो लगाते हैं, शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ है तो प्रतिरोध क्या होता है? प्रतिरोध मटेरियल की, पदार्थ की प्रॉपर्टी होती है। एक छोटा सा वायर ले लीजिए और आपने यहाँ पे लगा दिया, और यहाँ पे लगाइए आपने क्या? प्रत्यावर्ती धारा। प्रत्यावर्ती धारा का समीकरण क्या होता है? V बराबर V naught sine omega T. ये हो गया V बराबर V naught sine omega T. अब हमें क्या निकालनी है? करंट I. तो आप सब लोग जानते हैं यहाँ पे केवल रेजिस्टेंस है, प्रतिरोध है, तो प्रतिरोध में क्या लगता है? ओम का नियम। तो ओम का नियम कहता है I equal to V by R. तो V की वैल्यू पुट कर दीजिए V naught sine omega T और अपॉन में कितना? R। चलिए इसको थोड़ा सा संवारिए, ये क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा V naught by R into sine omega T, और V naught by are को हम क्या बोलते हैं? I naught. Yes, V naught मतलब अधिकतम वोल्टेज अपॉन आर मतलब रेजिस्टेंस, तो ये बन गया I naught sine omega T. देखते हैं वोल्टेज और करंट के ग्राफ। ये हमारे पास वोल्टेज है, तो वोल्टेज की अधिकतम मान कितनी थी? We not. तो ऊपर की तरफ टच करेगा ये प्लस we not को, और नीचे की तरफ टच करेगा किसको? माइनस we not को। और किसका ग्राफ फॉलो कर रहा था? साइन का। तो साइन का ग्राफ आप लोग सब जानते हैं कि साइन का ग्राफ जो होता है जीरो से स्टार्ट होता है और मैक्सिमम वैल्यू के लिए जाता है। ये देखिए, तो ये किसका ग्राफ बन गया? ये ग्राफ बन गया V equal to V naught sine omega T का। यस, अब देखिए करंट बनाते हैं, तो ये तो वोल्टेज हो गया, अब हम करंट बनाते हैं। जरा देखिए करंट क्या आ रही है? We not upon are, मतलब वोल्टेज में आपको किस चीज़ को डिवाइड करना है। अगर दुनिया में किसी चीज़ को किसी से डिवाइड करोगे तो वो चीज़ क्या हो जाती है? छोटी।
मतलब जो करंट का मान है वो डिवाइड करने पे आया है आर को। अब आर को डिवाइड करोगे तो करंट का मान क्या हो जाएगा? छोटा हो जाएगा। तो करंट का मान हमको छोटा मिलेगा। तो करंट का मान छोटा मिलेगा तो इसका ग्राफ कैसे बनेगा? मैं दूसरे कलर से ग्राफ बना रहा हूँ, रेड कलर से आपको दिखाई दे। स्टार्टिंग यहीं से होगी, मगर करंट की वैल्यू मैक्सिमम थोड़ी सी नीचे रहेगी। और ये देखिए, ये करंट का ग्राफ गया। यस, ये करंट का ग्राफ गया इस तरीके से। तो ये क्या बन गया है रेड वाला? ये करंट की इक्वेशन बन गई I equal to I zero sine omega T. ध्यान से देखिए, जिस समय वोल्टेज सो रहा था उस समय करंट सो रही थी, जिस समय वोल्टेज मैक्सिमम था उस समय करंट भी मैक्सिमम है। यस, करंट भी मैक्सिमम है। इसका मतलब दोनों लोग एक साथ मैक्सिमम हो रहे हैं, दोनों लोग एक साथ मिनिमम हो रहे हैं। इसका मतलब दोनों में एंगल ऑफ फेज, जिसे हिंदी में कहते हैं कालांतर, कितना है? दोनों का कालांतर शून्य है। यस, मतलब वोल्टेज और करंट जो होंगे वो सेम फेज में होंगे। समझ गए ना? दोनों मिल करके गाना गाएँगे, मिले सुर मेरा तुम्हारा। तो ये दोनों करंट और वोल्टेज जो है सेम फेज में रहेंगे। तो आइए इसका हम डायग्राम बनाएँ। यदि हम फेजर डायग्राम बनाएँ तो फेजर डायग्राम कैसे बनेगा देखिए, यहाँ ही चला जाएगा वोल्टेज, वोल्टेज बड़ी लाइन रहेगी क्योंकि वोल्टेज का वैल्यू क्या है ज़्यादा, और उसी की डायरेक्शन में क्या जाएगा, पीछे जाएगा करंट। ये ब्लैक कलर से मैंने किसको दिखाया है, करंट को दिखाया है। अब दोनों के बीच का फेज एंगल कितना है, ज़ीरो। चलो बना लो इसको बच्चों जल्दी से, कहो समझ में आ गया कि नहीं आया? हाँ भाई, सभी लोग माइक ओपन करके बोल दें तो मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ जाए। समझ में आया कि नहीं आया?
यस सर, आ गया।
चलो ठीक है। हाँ भाई, बच्चे तो बने हुए हैं कंटिन्यू, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों, स्क्रीनशॉट लेके डन कर दीजिए, आगे चलें। अमन क्लियर है?
जी सर।
ओके, तो ये देखा आपने कि जो वोल्टेज और करंट होते हैं ये दोनों सेम फेज में होते हैं, दोनों समान कला में होते हैं, इनके बीच का कालांतर कितना हुआ करता है, ज़ीरो हुआ करता है। मैं कालांतर की यहाँ पर थोड़ी सी आपको एक बात बताऊँगा कि कालांतर की फीलिंग क्या होती है, कालांतर का मतलब क्या होता है। एक्चुअली कालांतर का मतलब होता है एक प्रकार की स्थिति को पता लगाना, स्थिति। तो फिजिक्स में और मैथ में स्थिति को पता लगाने के लिए कालांतर की बात की जाती है। चलिए देखते हैं कालांतर का मतलब समझ लेते हैं। चलो ये मैं स्क्रॉल कर दूँ बच्चों, लिख लिया ना आप लोगों ने? लिख लिया ना? अरे हाँ बोल दो भाई, लिख लिया है तो, इतने सारे बच्चे हैं।
जी सर जी।
ओके चलिए अब देखिए यहाँ पे कालांतर का फीलिंग समझते हैं कि कालांतर की फीलिंग क्या है। मान लीजिए आपके स्कूल में एक रेस होने वाली है, एक रेस होने वाली है, ये आपकी स्कूल का मैदान है, ओके, और ये रेस की स्टार्टिंग यहाँ से है, रेस की स्टार्टिंग यहाँ से है, ये पॉइंट ए है, रेस की स्टार्टिंग यहाँ से है। तो आप देखिए ध्यान से कि यहाँ पर जो बच्चा बैठा हुआ है, ओके, यहाँ पर जो बच्चा बैठा हुआ है इसका कोण कितना है? ज़ीरो डिग्री है, इसका कोण जो है ज़ीरो डिग्री है। परंतु कोई बच्चा जो है उसको यहाँ पर बैठाला गया है जानबूझ करके, ओके, किसी ने उसका फेवर किया है और वो जो है यहाँ पर बैठा हुआ है। तो अब ध्यान से देखिए कि इसका ऑलरेडी जो कोण है वो कितना है, पाई बाई थ्री आगे है इससे, समझ गए? इसका ऑलरेडी जो कोण है वो कितना है, पाई बाई थ्री आगे है। मतलब जब ये बच्चा स्टार्ट करना शुरू करेगा, दौड़ना शुरू करेगा, समय टी बराबर जीरो पर, जब जैसे फायर होगी गोली और बोला जाएगा भागो, तो उस समय टी बराबर जीरो पर ये स्टार्ट होगा, तो इसका एंगल कितने डिग्री होगा, जीरो डिग्री। मगर उसी समय जब इसको भी दौड़ने का आदेश मिलेगा टी बराबर जीरो डिग्री पर, तो इसका एंगल कितना होगा, पाई बाई थ्री, यानी कि सिक्सटी डिग्री। तो ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला जो खिलाड़ी है, इससे कितने फेज आगे है, पाई बाई थ्री, यानी सिक्सटी डिग्री का कालांतर रखे हुए है। हम्म तो यदि मैं इन दोनों के लिए अगर मैं अपने वोल्टेज का इक्वेशन बनाऊँ तो क्या बनेगा वोल्टेज का इक्वेशन, देखिए इसके लिए इसका इक्वेशन बनेगा V equal to V naught sine omega T बनेगा। जो इक्वेशन हो रहा था V equal to V naught sine omega T, क्यों? क्योंकि ये जीरो एंगल से स्टार्ट हो रहा था, देख लो जीरो डिग्री से स्टार्ट होने के लिए वोल्टेज का इक्वेशन क्या बनता है, V equal to V naught sine omega T. But ये किससे स्टार्ट हो रहा है, ये स्टार्ट हो रहा है पाई बाई थ्री से, तो इसके लिए वोल्टेज का इक्वेशन क्या बनेगा, इसका इक्वेशन बनेगा V equal to V naught sine omega T plus pi by three, क्योंकि ये इससे पाई बाई थ्री एंगल आगे से स्टार्ट हो रहा है, लीड कर रहा है, तो V equal to V naught sine omega T plus pi by three. बोलो बच्चों समझ में आया कि नहीं आया? हाँ भाई किसी को नहीं आया समझ में, दोबारा बताऊं क्या? V equal to V naught sine omega T plus pi by three, okay, क्योंकि ये पाई की सिक्सटी डिग्री एंगल जो है इससे, हाँ बोलो।
Yes sir. ji sir. सर सर ये पहले ये बताइए जा किस दिशा में रहे हैं?
हाँ ये जा इस दिशा में, देखो ना एंटी क्लॉकवाइज एंगल बना है, देखो कोण देखो ना, वो उस दिशा में है एंटी क्लॉकवाइज कोण बना है, ये देखो ऐसा, समझ गए ना?
जी, जी।
अगर मैं यदि पीछे की तरफ़ लेता बेटा तो क्लॉकवाइज यानी कि वामावर्त होता माइनस पाई बाई थ्री, तो अगर यदि मैं इधर की ले तरफ़ लेता तो बेटा यहाँ बाई थ्री आता उस समय वोल्टेज का समीकरण, तो तब वोल्टेज का समीकरण क्या होता है, V equal to V zero sine omega T minus pi by three, नहीं है।
जी, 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 सर।
हम्म, क्योंकि अगर माइनस एंगल पीछे की तरफ़ लेता मैं, क्लॉकवाइज एंगल वामावर्त दिशा में है ना, एंटी क्लॉकवाइज होता है, अगर मैं दक्षिणावर्त कोण लेता तो फिर उसकी दिशा दूसरी हो जाती, तो वो माइनस में आता फॉर्मूला, ठीक है ना।
Yes sir.
यस, इस तरीके से ये हो गया काम पूरा। अब हमारा अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट है संधारित्र के केस में, लिखिए कॉपी क्वेश्चन लिखिए, एसी परिपथ में, एसी परिपथ में शुद्ध संधारित्रीय परिपथ के लिए, शुद्ध संधारित्रीय परिपथ के लिए व्यंजक स्थापित कीजिए। शुद्ध संधारित्रीय परिपथ के लिए व्यंजक स्थापित कीजिए। आपको इस बार जो है शुद्ध संधारित्र परिपथ के लिए जो है आपको वो व्यंजक स्थापित करना है। देखिए कैसे स्थापित करेंगे शुद्ध संधारित्रीय परिपथ के लिए। तो सबसे पहले एक नया टर्म आपको मुझे बताना पड़ेगा। रेजिस्टेंस तो आप जानते हैं, जिसको हिंदी में आप लोग बोलते हैं प्रतिरोध, ठीक है ना। रेजिस्टेंस को आप हिंदी में बोलते हैं प्रतिरोध। एक मिनट बच्चों, पेज चेंज कर दूं। हम्म, एक तो आपके पास आपने देख लिया प्रतिरोध, अब दूसरा वर्ड आने वाला है बच्चों प्रतिघात। प्रतिघात ये आने वाला है। तो आपने देखा कि जो एक रेजिस्टेंस होता है, प्रतिरोध होता है, उसका जो रेजिस्टेंस आर होता है वो क्या करता है, वो धारा के जाने का विरोध करता है, वो धारा के जाने का विरोध करता है। अब जो कैपेसिटर है, शुद्ध कैपेसिटर है बेटा, इसमें प्रतिरोध नहीं होता है, इसका कोई प्रतिरोध नहीं होता है, मगर इसका प्रतिघात हुआ करता है। और प्रतिघात क्या होता है, इसके प्रतिघात को बोलते हैं एक्स सी। अगर शुद्ध कोई कैपेसिटर है, शुद्ध कोई संधारित्र है, तो इसका प्रतिघात होता है एक्स सी, और एक्स सी की वैल्यू क्या होती है बेटा, वन अपॉन ओमेगा सी। हालाँकि इसको भी ओम में ही नापा जाता है, इसको भी ओम में ही नापा जाता है, मगर दोनों में फर्क है, दोनों में फर्क है। दोनों में फर्क एक ऐसा है, ये ये आपका कमरा है और ये आपके पड़ोसी का कमरा है, ये आपका कमरा है, ये आपके पड़ोसी का कमरा है, और ये आ रही है एक गैलरी, जाने के लिए। ये आप, आपका पड़ोसी रहता है और ये आप रहते हैं, ये गैलरी आ रही है। अब ये गैलरी ऐसी है कि यहाँ पर से पचास लोग एक साथ निकलते हैं दिन भर, खूब सारे लोग आ रहे हैं, खूब सारे लोग आ रहे हैं। तो क्या क्या कहेगा? अगर ये रेजिस्टेंस है तो रेजिस्टेंस कहेगा कि हम तुम्हें निकलने ही नहीं देंगे, हम नहीं चाहते हैं कि तुम निकलो, यस, हम नहीं चाहते हैं कि तुम निकलो। तो रेजिस्टेंस जो होता है, यानी कि रेजिस्टेंस का मतलब प्रतिरोध जो होता है, वो धारा के निकलने का ही विरोध करता है, धारा के निकलने का ही विरोध करता है कि हम तुम्हें निकलने ही नहीं देंगे, हमें मतलब नहीं है, हम तो तुम्हें रोकेंगे। तो ये रुकावट सीधी सीधी धारा के रास्ते में है। अब देखिए, अगर आप बोलें कैपेसिटर, अगर इसी जगह रेजिस्टेंस ना हो करके इसी जगह कैपेसिटर लगा होता, कैपेसिटर, और वही पचास लोग आ रहे होते, ओके, वही पचास लोग आ रहे होते, तो कैपेसिटर ये नहीं कहता है कि तुम लोग निकलो नहीं। कैपेसिटर और इंडक्टर दो लोग होते हैं, कैपेसिटर और इंडक्टर। कैपेसिटर का मतलब संधारित्र और इंडक्टर का मतलब होता है प्रेरकत्व या कॉइल, ओके, प्रेरकत्व। तो कैपेसिटर और इंडक्टर, ये लोग कहते हैं कि तुम निकल जाओ मगर तुम डांस करके मत निकलो एसी के जैसे, हमें तुम निकल जाओ, चुपचाप निकल जाओ वो पसंद है, मगर हमें तुम्हारा डांस करना, उछलना, कूदना ये पसंद नहीं है। तो ये जो अपने पास में ए, आपका जो कैपेसिटर है और इंडक्टर है, ये एक्चुअली इनकी दुश्मनी करंट से नहीं है, इनकी दुश्मनी इनकी फ्रिक्वेंसी से है। इनकी दुश्मनी जो है इनकी फ्रिक्वेंसी से है, क्योंकि डीसी में तो कोई फ्रिक्वेंसी होती नहीं थी, तो डीसी के लिए कोई इनको आपत्ति नहीं, मगर कैपेसिटर और इंडक्टर जो है, अब उनके अंदर से आप अगर आप करंट को गुजारते हैं, कौन सी करंट को? एसी करंट को, तो आपको पता होना चाहिए एसी करंट की फ्रिक्वेंसी हुआ करती है। तो इस वजह से एक अलग प्रकार का रेजिस्टेंस देते हैं। तो कैपेसिटर का जो रेजिस्टेंस होता है, कैपेसिटर का जो प्रतिरोध होता है, उसको हम बोलते हैं प्रतिघात। प्रतिघात कौन सी प्रतिघात? संधारित्री प्रतिघात। इसे कहते हैं एक्स सी से, and X C equal to one upon omega C. Omega क्या होती है? कोणीय आवृत्ति, और कोणीय आवृत्ति का फॉर्मूला एलेवेंथ क्लास में आप पढ़ के आओगे टू पाई एफ। तो आप चाहें तो यहाँ पे लिख लें one upon two pi F C, note कर लीजिए। तो ये है आपका संधारित्र का प्रतिघात।
अब दूसरी बात करते हैं इंडक्टर की, यानी कि प्रेरक की। ये देखिए, ये प्रेरक है। अब प्रेरक का जो प्रतिघात होता है बच्चों, प्रेरक का प्रतिघात होता है, उसको हम शो करते हैं XL से। XL प्रेरकीय प्रतिघात कहलाता है। XL का फॉर्मूला लिख लें बच्चों, one upon omega L, one upon omega L. तो one upon omega L, omega equal to कितना, two pi F into L. तो नोट कर लीजिए टू पाई एफ एल। चलिए, आपके सवालों का स्वागत है। किसी का कोई सवाल हो यहाँ पर तो जरूर मुझसे पूछे, बताइए। मतलब इनकी जो प्रतिरोध है, प्रतिरोध को तो कोई दिक्कत नहीं है, जैसा उसका व्यवहार डीसी में था वैसा उसका व्यवहार एसी में है, क्योंकि प्रतिरोध का आवृत्ति से कोई लेना देना नहीं है। मगर जो संधारित्र है और जो प्रेरक है, इनका जो प्रतिघात बनेगा वो आवृत्ति के आधार पे ही बनेगा। एक्स सी बराबर वन बाई ओमेगा सी और X L equal to omega L. समझ में आया बच्चों? यस बोलिए या नो बोलिए।
Yes sir.
हम्म, चलिए अब देखते हैं इस पर जुड़ी हुई एक और बात। हम्म, तो देखते हैं डीसी के लिए। डीसी के लिए रेजिस्टेंस कितना होगा? आर। डीसी की फ्रिक्वेंसी कितनी होती है बच्चों? डीसी की फ्रिक्वेंसी होती है जीरो। ओके, डीसी के लिए एक्स एल इक्वल टू कितना होता है? X L equal to omega L equal to two pi F into L. तो फ्रिक्वेंसी की वैल्यू जीरो रख दीजिए, तो डीसी का जो प्रतिघात होगा वो कितना होगा? जीरो ओम। लिख लीजिए, डीसी का जो प्रतिघात बनेगा वो बनेगा जीरो ओम, और डीसी का जो प्रतिघात बन गया कितना? X L equal to omega M, X equal to omega L. तो प्रेरकी प्रतिघात कितना हो गया? Zero. And X C equal to one upon omega C equal to one upon two pi F C equal to कितना? वन अपॉन जीरो, मतलब कितना? इन्फिनिटी, क्योंकि डीसी के लिए फ्रिक्वेंसी कितनी होती है? जीरो। यस, ठीक है। तो डीसी में जो इंडक्टर होता है यानी जो कॉइल होती है वो कितना रेजिस्टेंस दिखाती है? जीरो रेजिस्टेंस। और डीसी में जो कैपेसिटर होता है यानी जो संधारित्र होता है वो कितना रेजिस्टेंस दिखाता है? अनंत। बोलो क्लियर कि not clear?
बच्चों क्लियर कि नॉट क्लियर? यस बताएँ। आलोक बताओ भाई, समझ में आया कि नहीं आया? अमन?
सर ये सॉल्व किया हुआ दोबारा समझा दीजिए ना।
हाँ जी बता देता हूँ दोबारा मैं। तो बेटा ये बताओ मुझे कि डीसी में फ्रिक्वेंसी कितनी होती है? ज़ीरो होती की फ्रिक्वेंसी? डीसी की आवृत्ति कितनी होती? ज़ीरो होती कि नहीं होती? ये भी नहीं पता कि डीसी की आवृत्ति ज़ीरो होती है।
Yes sir.
Yes sir DC की आवृत्ति ज़ीरो होती।
Yes sir होती है।
हाँ डीसी की, देखो तुम लोग फीडबैक नहीं दो रहे, दोगे तो पढ़ाने में मज़ा नहीं आएगा फिर। डीसी की आवृत्ति जो होती ज़ीरो होती है। तो डीसी की आवृत्ति ज़ीरो होती है तो रेजिस्टेंस तो आर का आर ही रहेगा, क्योंकि रेजिस्टेंस को आवृत्ति से कोई लेना देना है ही नहीं है। अब बात कर दीजिए एक्सएल की। एक्सएल का मतलब इंडक्टर का रेजिस्टेंस कितना होगा।
Yes sir.
ये कोई कॉइल रखी हुई है और इसके सामने आपने क्या लगा रखा है, डीसी, तो इसका रेजिस्टेंस कितना होगा, इसका प्रतिघात कितना होगा। तो एक्सएल बराबर मैंने आपको क्या पढ़ाया, ओमेगा एल, और ओमेगा का मतलब होता है two pi F into L. तो एफ की वैल्यू ज़ीरो रख दोगे तो आंसर कितना आ जाएगा, ज़ीरो ही तो आ जाएगा। मतलब जो इंडक्टर होता है वो डीसी के रास्ते में कितना रेजिस्टेंस देता है, शून्य ओम देता है। कितना प्रतिघात देता है, शून्य ओम। समझ में आया? अरे भैया फ्रिक्वेंसी की वैल्यू रख दो तो शून्य हो जाएगा, और क्या। ओके, देन अब बात करते हैं एक्स सी कैपेसिटर की, यानी कि संधारित्र की। तो संधारित्र का जो प्रतिघात होता है एक्स सी बराबर होता है क्या, वन अपॉन ओमेगा सी, मतलब one upon two pi F C. F की वैल्यू ज़ीरो डाल दो तो वन अपॉन ज़ीरो मतलब कितना हो गया, अनंत हो गया। मतलब संधारित्र का प्रतिरोध किसके लिए, डीसी के लिए, दिष्ट धारा के लिए कितना होता है, अनंत होता है। बोलो क्लियर है कि नहीं है क्लियर? ठीक है ना। तो इस तरीके से आपको इसको संधारित्र का प्रतिरोध जो होता है डीसी के लिए अनंत हुआ करता है। चलिए ये हो गई बात, अब आगे पढ़ते हैं। हाँ भाई <clears throat> हाँ भाई, आरपी सिंह सर के नाम से बेटा आप जुड़ी हुई हो ना, माइक ओपन करके बोलो, समझ में आया कि नहीं आया?
यस सर आ गया।
हाँ तो यहाँ पर जितना मैंने पढ़ाया है, माइक ओपन कर लो आप अपना, कोई दिक्कत नहीं है। जहाँ जितना मैंने पढ़ाया इसमें कोई डाउट तो नहीं है आपको?
No sir.
Okay चलिए अब आगे करते हैं। तो अब जो है, अब हमें लिखना है कि कितना होगा संधारित्रीय प्रतिघात। पढ़ो बेटा, तुम्हारा नाम क्या है, अदिति है?
क्या नाम लिखती हो?
संधारित्र द्वारा प्रिया सिंह।
हाँ प्रिया सिंह पढ़ो बेटा, संधारित्री प्रतिघात।
संधारित्र द्वारा प्रत्यावर्ती धारा के मार्ग में उत्पन्न अवरोध को संधारित्र कहते हैं।
हम्म
इसे एक्सी से प्रदर्शित करते हैं।
चलिए, अब अगला जो डेरिवेशन है, नहीं मैं करवा रहा हूँ, अगला डेरिवेशन जो है बना लीजिए बच्चों, एसी परिपथ जिसमें केवल धारिता हो उसका हम रिलेशन बनाने वाले हैं।
सर आगे भी पढ़ना है।
बना लीजिए बच्चों, लिख लीजिए एसी परिपथ जिसमें केवल धारिता हो, या इसी को बोलते हैं शुद्ध संधारित्रीय परिपथ। तो आइए मेरे साथ परिपथ बनाइए आप लोग, शुद्ध संधारिता वाला कैसे बनेगा, शुद्ध संधारित्रीय परिपथ बनाते हैं, ठीक है ना। तो एक कैपेसिटर ले लीजिए, संधारित्र ले लीजिए और इसके साथ में कनेक्ट कर दीजिए क्या, वोल्टेज V, और ये देखेंगे कि करंट कितनी जाएगी, और वोल्टेज और करंट का समीकरण बनाएँगे। वोल्टेज का नहीं बनाएँगे, वोल्टेज का समीकरण तो हम अपनी जेब से दे देते हैं, वोल्टेज बराबर V naught sine omega T. हम्म लिख लीजिए, मान लिखो, माना एक सी धारिता का संधारित्र, माना एक सी धारिता का संधारित्र जिसके दोनों सिरों पर प्रत्यावर्ती वोल्टेज जोड़ा गया है। हम्म चलो, प्रत्यावर्ती वोल्टेज जोड़ा गया है। प्रिया सिंह बना लिया बेटा, डायग्राम बन गया ऐसा, कोई दिक्कत?
Yes sir.
चलो देखो बेटा, वोल्टेज देखो, वोल्टेज कितना लगा दो, V zero sine omega T लगा दो, वोल्टेज वोल्टेज लगा दो C V zero sine omega T. Okay, हमें क्या निकालनी है, करंट निकालनी है हमें। करंट का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, करंट का फॉर्मूला होता है आई बराबर D Q by D T, D Q by D T. तो D Q by D T मतलब पहले हमें चार्ज निकालना पड़ेगा कि संधारित्र कितना चार्ज खाएगा। तो चलो देखो, जिस समय वोल्टेज लगाए हो तो वोल्टेज लगाते ही जो संधारित्र है वो क्या होने लगेगा, चार्ज होने लगेगा। मान लो इस पे चार्ज कितना आया, क्यू चार्ज आ गया, तो क्यू चार्ज कैसे निकालोगे, संधारित्र की परिभाषा से C बराबर अपॉन we होता है, तो Q equal to C V, V की वैल्यू नोट कर दो तो C V zero sine omega T, यहाँ तक नोट करके बोलो डन। तो Q बराबर हो गया C V zero sine omega T. Aman class में हो,
जी सर।
समझ में आ रहा है?
Yes sir.
हम्म तो Q बराबर C V zero sine omega T.
ठीक है बच्चों, लिख लिया इतना, आगे चलें।
जी सर।
ओके। प्रिया सिंह लिख लिया?
Yes sir.
Okay तो ये Q बराबर C V zero sine omega T है। अब हम निकालते हैं बेटा करंट तो करंट बराबर क्या होती है? D Q by D T तो चलो कर दो इसको डिफरेंशिएशन लिखो, किसी भी क्षण पर धारा I equal to D Q by D T बेटा डिफरेंशिएशन कर दो। तो C क्या है? कांस्टेंट है। V zero क्या है? कांस्टेंट है। तो कांस्टेंट बाहर आ जाएगा और अवकलन कौन झेलेगा? साइन ओमेगा टी इतना नोट करो यहाँ तक। तो I बराबर C V zero sine omega T done
Yes.
Okay so देखिए बच्चों, कैसे करेंगे हम लोग? हाँ हम अवकलन करने वाले हैं। अवकलन वाला पूरा सीन मैं आपको क्लियर करके दिखाता हूँ। Okay so I is equal to D Q by D T I is equal to D by D T okay और Q की वैल्यू कितनी निकाली है आप लोग ने? Q की वैल्यू आपने निकाली है कितनी? C V zero sine omega T तो मैं रख देता हूँ C into V zero sine omega T बच्चों देखिए C और we zero क्या है? कांस्टेंट है। तो C common V zero common हो गया, ओके कांस्टेंट हो गया। केवल d by D T के अंदर क्या बनेगा? साइन ओमेगा टी अब सभी को डिफ्रेंशिएशन आता है। सब लोग जानते हैं कि साइन ए एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है कितना? साइन ए एक्स का डिफ्रेंशिएशन करने के लिए सबसे पहले साइन का कर दो, ये हो जाता है कॉस ए एक्स और एक्स के साथ जो चिपका होता है वो सामने आ जाता है। तो फिलहाल टी के साथ में कौन चिपका है? ओमेगा। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? यहाँ पर आ जाएगा omega C V naught, okay, और साइन का कितना हो जाएगा? Cos omega T. Yes, तो I is equals to omega C V naught, omega बाहर आ गया और साइन का कॉस ओमेगा टी। अब ध्यान से देखें बच्चों, we not क्या मैं ओमेगा सी को पलट करके वन अपॉन ओमेगा सी लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ, क्योंकि ओमेगा सी पलटी मार के ऊपर आ जाएगा और ये बन जाएगा cos omega T. Yes, cos omega T. So I is equal to V naught upon क्या बनेगा? एक्स सी। अभी मैंने पढ़ाया आप लोग को, एक्स सी मतलब वन बाई ओमेगा सी, ये देख लीजिए, ठीक है ना। क्या है ये? प्रतिघात। एक्स सी मतलब one by omega C, I naught cos omega T, ये बन गया।
ठीक है ना? तो we not मतलब वोल्टेज का मैक्सिमम वैल्यू, एक्स सी मतलब प्रतिरोध या प्रतिघात, तो क्या बन जाएगा? I naught cos omega T, I naught cos omega T. हम्म सभी बच्चे बताएँ, क्लियर है यहाँ तक? प्रिया सिंह, अमन, क्लियर है?
Yes sir.
हम्म भाई मैं नाम मेरे को याद है इसलिए मैं उनके दो के नाम ले रहा हूँ, जैसे जैसे नाम याद होते जाएँगे फिर नाम मैं सबके लेते जाऊँगा, ठीक है ना? तो स्वादानुसार अपना अपना आंसर बोल दिया करें। तो ये हो गया कॉस ओमेगा टी। चलिए अब देखते हैं बच्चों, यहाँ पर जो हम रिलेशन लेके चले थे वोल्टेज का, वोल्टेज का रिलेशन क्या था? V बराबर V naught sine omega T, ये था। और करंट हमारे पास किसमें आ रही है? कॉस में आ रही है। तो हमारे पास करंट कितनी आ रही है? I naught cos omega T, ठीक है ना? तो कॉस दोनों के ग्राफ आपको बनते हैं, आइए दोनों के ग्राफ बना लेते हैं, है ना? तो चलिए देखते हैं कि हम पहले बनाते हैं करे वोल्टेज का ग्राफ, फिर हम बनाएँगे करंट का ग्राफ। तो ये है मेरा वोल्टेज, तो वोल्टेज की इक्वेशन क्या बनी है? ये देखिए वोल्टेज की इक्वेशन है ये वाली। तो ये बन गई हमारे पास वोल्टेज की equation V naught sine omega T, और यहाँ पर ये जो है स्टार्ट हो रहा है जीरो सेकेंड पर, जीरो पे स्टार्ट हो रहा है कौन? वोल्टेज। अब करंट कहाँ से स्टार्ट हो रही? कॉस। और आप लोग को पता है कि करंट की मैक्सिमम वैल्यू होती है वन, तो करंट जीरो से स्टार्ट नहीं होगा, करंट अधिकतम से स्टार्ट होगा। तो मैं करंट का डायग्राम अलग कलर से बना रहा हूँ। ये देखिए, ये करंट बन गई, ये करंट बन गई, ये देखिए। अब अनुमान लगाइए कि t इक्वल टू जीरो पर जिस समय करंट जीरो हो रही है, ये वाला, जिस समय वोल्टेज जीरो है, V equal to V naught sine omega T, उस समय देखिए, उस समय करंट कहाँ है, ये देखिए, यस, तो करंट पहले जीरो हुई है, यस, करंट पहले जीरो हुई है, पहले ही, क्योंकि वोल्टेज तो यहाँ पे जीरो हुआ है ब्लैक कलर का, मगर करंट इस समय पे जीरो हो गई है। ओके, मतलब करंट क्या कर रही है यहाँ पर, लीड कर रही है। करंट पहले जाग गई है तो करंट यहाँ पर लीड कर रही है, और वोल्टेज यहाँ पर क्या कर रहा है, लैग कर रहा है। करंट कितने से लीड कर रही है, करंट ये एंगल से लीड कर रही है, और ये एंगल कितना है बच्चों, ये एंगल है पाई बाई टू। ओके, तो देखिए मैं इसको बदल देता हूं, डरने की कोई बात नहीं है। I zero cos omega T that is equal to I zero, सब लोग जानते हैं कि साइन 90 plus theta is equal to होता है कॉस थीटा। तो कॉस ओमेगा टी को मैं लिख सकता हूँ sine 90 plus omega T, या इसको मैं लिख सकता हूँ I zero sine omega T plus pi by two. Yes, तो ध्यान से देखिए अल्टीमेटली हमारे दो इक्वेशन क्या बने। हमारे जो दोनों इक्वेशन बन करके आ रहे हैं, पहला बन के आ रहा है वोल्टेज का, वोल्टेज का इक्वेशन बन करके आ रहा है V बराबर V zero sine omega T, ये बन के आ रहा है। और फिर इसके बाद हमारे पास करंट का इक्वेशन बन के आ रहा है। करंट का इक्वेशन क्या बन के आ रहा है, I equal to I zero sine omega T plus pi by two. ये देखो भाई, तो बड़े मजे की बात है कि करंट जो है वो देखो ये ओमेगा टी पे खेल रहा है और ये क्या है पाई बाई टू ज़्यादा पे खेल रहा है, मतलब करंट यहाँ पे वोल्टेज को लीड कर रहा है कितने से, पाई बाई टू से। तो यदि मैं, ये तो वेव डायग्राम है, मतलब ये तरंग का डायग्राम है, ओके, ये वेव डायग्राम यानी तरंग डायग्राम, तरंग डायग्राम है ये। अब मैं इसका फेजर डायग्राम यानी कला डायग्राम बनाऊंगा, तो ये है मेरा वोल्टेज, ब्लैक कलर से वोल्टेज को बनाया था तो ब्लैक ही रहने दो। ये मेरा है वोल्टेज जिसको मैंने बोला है V for voltage, V equal to V zero sine omega T. और कितने डिग्री आगे है, 90 डिग्री पर कौन आगे है, इससे करंट आगे है, तो 90 डिग्री प्लस है मतलब एंटी क्लॉकवाइज एंगल, तो ये जाएगी मेरी करंट और ये एंगल है 90 डिग्री कह लो, या इसी को बोलते हैं पाई बाई टू। तो ये मेरे पास क्या बन जाएगा, ये मेरे पास बन जाएगा करंट, और करंट का वेव डायग्राम है I zero sine omega T plus pi by two. समझ में आया बच्चों? तो यहाँ पर करंट क्या कर रही है, लीड कर रही है, क्योंकि करंट की वैल्यू पहले जीरो हुई है और वोल्टेज बाद में जीरो हुआ है। तो जो चीज़ पहले प्राप्त कर लेता है उसको लीड बोलते हैं, लीड कह रहा है, और जो चीज़ बाद में है वो लैग कहलाता है। तो यहाँ पे करंट लीड कर रहा है, करंट आगे है तो लीड करेगा, वोल्टेज पीछे है तो लैग करेगा। बोले अमन, समझ में आया?
जी सर।
प्रिया सिंह क्लियर है?
Yes sir.
बाकी सब बच्चों को क्लियर है? हाँ बोल दें, बीच में कोई ना बोल दे।
Yes sir.
चलो चलो भाई, बहुत चलिए, बड़ी बड़ी अद्भुत बात है कि इतनी टफ फिजिक्स आप लोग को एक बार में समझ में आ जाती है।
यस सर. यस सर.
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, झूठ बोल करके आपने मनोबल बढ़ाया, इसके लिए हमारी पांच पीढ़ी आपकी आभारी रहेंगी। चलिए, तो ये हो गया हमारे पास। ठीक है बच्चों, तो I equal to मैंने सब कुछ डिराइव करा दिया है, स्क्रीनशॉट अभी ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर आपने देखा है कि pi by two phase angle से करंट क्या है, अग्रगामी, जिसको मैं लीड लीड कह रहा था वो जो है वो कहलाता है अग्रगामी। ओके, तो देखिए ध्यान से, यहाँ पर प्रत्यावर्ती धारा प्रत्यावर्ती वोल्टेज से पाई बाई टू रेडियन या 90 डिग्री अग्रगामी होती है।
अग्रगामी।
क्योंकि वोल्टेज तो यहाँ पर जागा है और धारा उससे पीछे जाग गई है है ना? तो धारा का सवेरा जो है पहले हो गया है 90 डिग्री, इसलिए यहाँ पर ये अग्रगामी है। हाँ भैया, कला आरेख बना लो, चाहे ये वाला बना लो, चाहे ये वाला बना लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मेरे को ज़्यादा अच्छा ये वाला लगता है। अब आप बोलोगे, सर ये वाला क्या है? तो ये है इसका रफ डायग्राम और ये है इसका एग्जैक्ट डायग्राम। अब मैं इस डायग्राम को भी आपको बना के बता देता हूँ कि एग्जैक्ट डायग्राम कैसे बनेगा। बेटा माइक ऑफ कर लो, बहुत डिस्टरबेंस हो रहा है। हम्म चलो तो ये हो गया। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो इसका। हाँ पहले स्क्रीनशॉट नंबर वन ले लो बेटा यहाँ पे। अभी हालाँकि मैं भेज दूँगा ये, फिर भी जल्दी से।
सर दोनों डायग्राम एक ही है ना?
दोनों डायग्राम कौन से वाले बेटा, वो बाद वाले पेज के कि ये इस इस सीट के बोल रहे हो कि आगे वाले के हैं?
कला आरेख वाले।
हाँ वो दोनों डायग्राम एक ही हैं, मैं दोनों को एक बार समझा देता हूँ। एक्चुअली वो दोनों हैं, एक में ज़्यादा जानकारी है, एक में कम जानकारी है। समझ में आया?
नहीं सर दोनों का नाम चेंज है इसलिए पूछा।
नहीं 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 नहीं, दोनों एक ही हैं। अब एक, दोनों एक ही हैं। चलो नोट कर लो। कला मतलब फेज होता है बेटा। हाँ इसको स्क्रीनशॉट ले लिया बच्चों, ले लिया स्क्रीनशॉट?
Yes sir.
जी सर।
चलो भाई ठीक है। अब इसके बाद दूसरा स्क्रीनशॉट के लिए तैयार रहें। ये लीजिए भैया दूसरा स्क्रीनशॉट। ठीक। हम्म और ये बना लीजिए कला आरेख। डन।
Yes sir.
चलो अब देखो जो दूसरा वाला डायग्राम है वो भी मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। एक्चुअली क्या है, वो जो डायग्राम है ना वो पूरी जानकारी अपने अंदर रखे हुए है। वो पूरी जानकारी ऐसे रखे हुए है, उसको समझो भाई। ओमेगा टी क्या होता है? ओमेगा टी होता है आपका तात्क्षणिक कोण। तात्क्षणिक मतलब उसी समय का कोण, तात्क्षणिक कोण क्यों होता है ये भी समझ लो बेटा। ओमेगा बराबर होता है कोणीय वेग बराबर होता है कोणीय विस्थापन बटे समय अंतराल, तो थीटा इज इक्वल टू क्या हो गया, ओमेगा टी। एक्चुअली ये होता है। तो अब आपके पास दो समीकरण है, एक है आपके पास v equal to V zero sine omega t, तो इसके पास कितना कोण है, ओमेगा टी कोण है। और दूसरा समीकरण क्या है आपके पास, दूसरा समीकरण है I बराबर I zero sine omega t plus pi by two. तो इसके पास कोण कितना है, omega t plus pi by two. अब दोनों को मैं उस लाइन पे बना रहा हूं, तुम बड़े अच्छे से समझ जाओगे कि क्या है। देखो बेटा, वोल्टेज के पास कितना कोण है, ओमेगा टी। क्यों? क्योंकि वोल्टेज का समीकरण था V बराबर V zero sine omega t, ये था।
तो वोल्टेज के पास कुछ तो कोण था, थीटा कोण, तो ये है ओमेगा टी। और अब करंट के पास कितना कोण है? करंट के पास है I zero sine omega T plus pi by two, मतलब ओमेगा टी से पाई बाई टू आगे चले जाओ। तो थोड़ा मैं जूम करता हूं तो तुम लोग को अच्छा दिखेगा, है ना, थोड़ा सा जूम में क्लियर समझ में आएगा। ये देखिए, तो यहाँ भैया ओमेगा टी पर अपनी अभी कहानी अटकी हुई है। तो ओमेगा टी से ओमेगा टी पर कौन डांस कर रहा है? वोल्टेज डांस कर रहा है, ये देखिए, और ये है वोल्टेज की अधिकतम वैल्यू यहाँ तक। और ओमेगा टी से 90 डिग्री, तो ओमेगा टी पर राइट एंगल बनाओगे तो ये आ जाएगी आपकी करंट, तो ये है ओमेगा टी पर 90 डिग्री। तो ओमेगा टी एंगल से 90 डिग्री घूम गए। तो अगर मैं बात करूंगा इस पूरे कोण की, यहां से लेके यहां तक का, जिसको दिखाया नहीं गया है, तो वो कितना होगा? वो होगा omega T plus pi by two. बोलो बच्चों, होगा कि नहीं होगा? कहो विद्वान।
होगा सर, होगा सर।
यस। तो यहां तक का कोण हो गया ओमेगा टी, क्योंकि वोल्टेज कितने एंगल पे डांस कर रहा था? ओमेगा टी एंगल पे डांस कर रहा था। मगर करंट कितने एंगल पे डांस कर रही है? Omega T plus pi by two. अब आप कहोगे कि सर ये वोल्टेज वाला डंडा ऊपर गया हुआ है और करंट वाला डंडा नीचे गया हुआ है, क्यों गया हुआ है? क्योंकि मैक्सिमम वोल्टेज था we zero और जो मैक्सिमम करंट थी आप याद कीजिए वो आपने लिखी थी V zero upon X C, जो बन गई थी आई जीरो। तो डिवाइड करने पर वैल्यू क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी, इसलिए करंट का फेजर छोटा रहेगा और वोल्टेज का फेजर ज़्यादा रहेगा। बिल्कुल डायग्राम पानी के जैसे मैंने क्लियर कर दिया है। और दोनों एकदम फेजर को ही हिंदी में कला आरेख बोलते हैं, बट ये इसका अति शुद्ध रूप है जो आपने देखा दूसरा वाला, ये अति शुद्ध रूप है और ये इसका शुद्ध रूप है। यहाँ पर हम केवल ये दिखाने में इंटरेस्टेड हैं कि वोल्टेज और करंट के बीच का एंगल कितना है, और यहाँ पर हम इनका टोटल एंगल दिखा रहे हैं कि वोल्टेज तुम्हारा एंगल कितना है, ओमेगा टी है, करंट तुम्हारा एंगल कितना है, omega T plus pi by two है। यहाँ पर हम क्या बता रहे हैं, यहाँ हम बता रहे हैं कि तुम दोनों के बीच का अंतर कितना है, तो वो बता रहा है 90 डिग्री। मतलब सीधी सीधी बात, इसको कला आरेख ना लिख करके इसको लिख लें कालांतर, कलाओं के बीच का अंतर, दोनों के कोण के बीच का अंतर। बोलो बच्चों, क्लियर क्लियर क्लियर?
जी सर।
स्क्रीनशॉट ले लें जल्दी से, इसका स्क्रीनशॉट ले लें। एनी प्रॉब्लम? बोलो भाई। प्रिया सिंह, बिल्कुल क्लियर हो गया एकदम अच्छे से?
अमन क्लियर हो गया?
जी सर।
चलो चलिए ठीक है, बहुत अच्छे।
हाँ जी सर।
तो अब जो है भैया यहाँ पे अपने पास जो है ये क्लियर हो चुका है, ये बन गया आपके पास वोल्टेज का और इसका समीकरण। अब क्या निकाल रहे हैं भाई साहब ये? हम्म ठीक है ठीक है, ओके। तो अभी देखिए ये तो हम इस पर बात हम कर ही चुके हैं, इस पर हम बात क्या करें, है ना। हमने बता दिया था आपको यहाँ पे कि आई जीरो जो था, आई जीरो इक्वल टू कितना था, V zero upon one by omega C. Yes, I zero equal to V zero upon one by omega C. So V zero के नीचे जो आता है, ओम्स लॉ बचपन से पढ़ते आते हैं कि I is equal to होता है V by R, I is equal to होता है V by are, but फिलहाल यहाँ पे ए सी आ जाती है तो I is equal to V by R नहीं लगता है, यहाँ पर जो है I is equal to जो है V by x सी लगता है। तो एक्स सी इक्वल टू हो गया one upon omega C, X equals to one upon omega C बच्चों। तो X equal to one upon omega C, omega की वैल्यू रख दीजिए टू पाई न्यू कर दो, या इसी को टू पाई एफ बोलते हैं। न्यू का मतलब भी फ्रिक्वेंसी होता है, एफ का मतलब भी फ्रिक्वेंसी होता है, तो आंसर कितना हो गया two pi F C. Clear है? So omega equal to X equal to one upon two pi F C. इसके बारे में तो बता चुका हूँ, क्या बताने की जरूरत है। बोलिए क्लियर बच्चों? बोलो ना, हाँ या ना?
जी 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 सर।
चलो चलो ठीक है, ठीक है, Okay.
समझ आ रहा two pi we.
Two pi nu बोलते हैं बेटा, वी नहीं बोलते हैं, वी मतलब वेलोसिटी हो जाता है टू पाई न्यू, है ना।
सर वो न्यू है।
हाँ न्यू, न्यू मतलब फ्रिक्वेंसी, न्यू का मतलब होता है फ्रिक्वेंसी, ठीक है ना।
जी सर। सर सेम सेम वर्ड्स है ना इसलिए।
हाँ हाँ बिल्कुल एक जैसे दिखता है। चलिए तो आज की क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर इंटरेस्टेड हैं, आज कितने लोग जुड़े हुए हैं अभी भी? दस लोग जुड़े हुए हैं, सत्रह लोग आए थे, दस लोग जुड़े हुए हैं, इंटरेस्ट मतलब कम दिखाई दे रहा है। तो कल अगर आप लोग चाहेंगे तो मेरे को मैसेज कर दीजिएगा, अगर क्लास में ज़्यादा लोग सपोर्ट करेंगे तो मैं क्लास ले लूँगा, ठीक है ना। चलिए तो कल आगे का चैप्टर इसके कल कंटिन्यू करा देंगे अगर बच्चे चाहेंगे तो, ठीक है बच्चों।
Yes sir.
Thank you so much बेटा, good day.
Thank you sir.
Okay बेटा, okay
Thank you sir.
Thanks sir.
thank you बच्चों।